आप सभी का स्वागत है लग प्रिती चैनल में तो आज मैं आप सभी को बाल जड़ने के एक वीडियो में नुक्से तो बता चुती हूँ दूसरा नुक्सा लाइल लेकर आई हूँ तो उसके बारे में बताने जा रही हूँ तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए गा और लाइक कर दीजा, कमेंट करके जरूर बताइए गा कि आप सभी को यह नुक्से कैसे लगे और आपको फाइदे अगर हो रहे हैं तो तो हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए मैं बताने जा रही हूँ आज आमले के बारे में जो की आमला बहुत ही फायदेयुक्त है हमारे शरीर के लिए और बालों के लिए तो अगर हम इसे कच्छा भी खाएं तो फायदेमंद है इसका अचार बना कर खाएं तो फ पाय मिलाते हैं यह बताने चाह रही हूँ तो अब भी जरूर करिएगा तो अगर आपके पास आमला है तो या अगर हरा आमला है तो उसको गोड लीजे किस लीजेगा और उसका रजूस निकाल लेजेगा तो तेन-चार चम्मस उसका जूस और उसमें नीवू का रस दोनों अच्छी तरह से लगा लिए वालों में लगा के दो तीन घंटे के लिए कम से कम छोड़ दें जब अशूख जाये तो इसे सादे पानी से साथ कर लें उसमें ना तो गुन गुना पानी उपयोग करें ना यह बहुत थंडा पानी एक गंग सादा पानी जो तुरंग का आया को अदि आगर हम बजार में अब मार्केट में बहुत अधी जी हुए जाता है कम उस पादर को ला के ढोल सकते है अची तरह से झोछ को सके तो आप लोहे वाले बटन भी उसको अपल हिसे इसलों में खोलें। और उसका पेस्ट गाढ़ा अपने बालों में लगा लगाले उ तो दही दो चीज़ मिलाले और बालों में लगा लें इससे हमारे रेंडरप भी जाएंगे और दही की वज़े से अपने बालों में चमक भी आएगी चौटा उपाय बताने जा रही हूं दही के बारे में अब हम दही भी बहुत उप्योगी होता हम फेस में भी लगाते हैं जो हमारे ताने आ जाते हैं पिंपल आ जाते हैं तो हम फेस में भी उसे लगाते हैं और बालों में भी तो बालों में हमेशा हफते में एक बार तो झाल दवाल